मैंने मानियों सदर्श शेशी तरूर जी की बात सुनी ध्यान से फ्लैबी साइट का क्लाज कहीं नहीं रखा गया था अजादी के सवे भारत के दो हिस्टे से प्रिंसली इंडिया ब्रिटिश इंडिया प्रिंसली इंडिया में 550 से अधिक राजवाडे थे इंडिया इंडिपेंडेंट्स एक्ट शेशी तरूर जी इस लिटरेट परसन जो लॉर्ड मांट बेटर ने ड्राफ्ट किया था उसके तहट इंस्टूमेंट अफ एक्सेशन लिखा गया और अप्रा आप्शन देना था कि हिंडूस्तान के साथ जाना पाकिस्तान के साथ जाना उसमें कहीं भी प्लेवी साइट की बात नहीं थी एक तूसरा यदि ये मान भी लिया जाए जैसा ये कहरें है कि नहरू जी को इतनी ज़्यादा शेख अब्दूल्ला की चिंता नहीं थी या किश्वीर की चिंता नहीं थी और बेवी ही वास नोट सो मच इन्वालड आज इस बीग सेट वाई सम अकॉर्डिंग तो हिम जब 1953 में शेख अब्दूल्ला को हिरासत में लेकर के कोडे कनाल भेजा गया if he can code letters I can also but I didn't know he would come I would have come with the letter itself उन्होंने इंद्रा जी को एक letter लिखा है please go back to the history of Congress party इंद्रा जी उसमें Switzerland जी और नहरू जी ने लिखा and this is quoted in the book of इंद्रा गांदी and हकसर written by written by जैराव रवेश अरे ठहर जाईए साथ आपकी किताब आपको बढ़ा रहा हूँ आपकी किताब तो आपको बढ़ा सकता हूँ ना मैं ये intertwined lives हकसर एंद्रा गांदी very recently published by जैराव रवेश के उन्होंने इंद्रा जी को लिखा के मुझे दुख हुआ के शेख को रहस करना पड़ा और इंद्रा जी ने कहा के I know that you must be upset absolutely, absolutely I agree with you I am glad that Madam Sonia Gandhi has acknowledged this so what I am trying to say yes ma'am, exactly, exactly that's what I am trying to say I am just endorsing on your say so what I am trying to say is that Nehru himself regretted having given the kind of patronage to Sheikh Abdullah which he did and therefore Sardar Patel stood vindicated